क्लास नाइन्थ केमेश्ट्री में चाप्टर नमबर है दूसरा पदार्थ का वर्गी करण क्लासन करमांग पहला देखिए निमलिखित पदार्थों को तत्त्य योगिक और मिस्रण में हमें वर्गी करित करना है अलग-अलग बाटना है, ठीक है? तो पहला देखिए क्या है सबसे पहले हम तत्तो को बाटेंगे जस्ता क्या है जस्ता एक तत्तो है ठीक है जस्ता क्या है तत्तो है कैसे जस्ता तत्तो है जेडन यानि जस्ता एक परकार के पदार्थ से बना हुआ है इसमें कोई अन्य पदार्थ सामिल नहीं है अब इसके बा कौन सा है ये वाला कौन है sonium bicarbonate यह क्या है change sodiumby carbonate का मतलब होता है खाने वाला soda to sodium जो bicarbonate एक परकार का carbonic यहीं कहा जाता है इसका रासाइनिक सुदर क्या होता है इसका होता है य्यन एज सी ओ ठ्री ठीक है ये योगिक हुआ इसके बाद हम देखेंगे मिस्रन को समुदर का जल क्या है समुदर का जल मिस्रन है क्यों मिस्रन है? बहुत सारे विद्यारती कहेंगे कि समंदर का जल क्या है? एक योगि कि ये पानी है? ऐसा बिल्कुल नहीं. समंदर का जल मिस्रन है. योगि कब होता है? जब कोई पदार दो या दो से अधिक पदार एक निश्चित अनुपाद में मिलाया जाए और एक रासायने के रिया हो तो वो योगी कहा लाता है समुन्दर के जो पानी होता है उसमें कई पदार्थ मिले होते हैं कार्बनिक पदार्थ अकार्बनिक पदार्थ लावन ये नमक मिले होते हैं कई पदार्थ उसमें मिले होते हैं क्यों मिट्टी मिस्रण है मिट्टी जो है वो कार्मनिक और आकार्मनिक बदार्थों से मिलके बनी होती है और मिट्टी के कड़ों के बिच वायो भी फसी होती है ठीक है तो कुल मिलाके देखा जाए तो मिट्टी भी क्या है मिस्रण है साबून क्या है देखिए साबून भी म मिस्रण है समझ में आ गया कोईला क्या है कोईला भी मिस्रण है कोईला क्या है कोईला भी मिस्रण है कैसे कोईला में देखिए कई परकार के कार्मरिक और आकार्मरिक पदार से मिलके बनता है कोईला जन्तू के अवसेश से जानवरों के अवसेश से मिट्टी भी होता है गंकर पत्थर भी होता है तो यह सारे मिलके कोईले का निर्मान करते हैं तो यह मिस्रण है कागज क्या है कागज भी क्या है मिस्रण है कागज कैसे बनता है कागज पेंड पोधे के जो अवसेस होते हैं उससे कागज बनता है और इसमें केमिकल भी सामिल ह होते हैं इसलिए मिस्रण है ऐलकोहल क्या है विवेन्य योगी को का मिस्रण है ठीक है तो यह समझ में आ गया आपको इसके बाद दूसरा परस्ट देखिए क्या है निमलिखिद में भौतिक और रशायनिक परवर्टनों की हमें पहचान करना है असे डी तक दिया गया है चार तो आईए इसको पहल करते हैं तो यहाँ पे समझगे आप एक बच्चे का वीकास तो एक बच्चे का वीकास जो है जनम से जब तक वो बड़ा होता है जैसे जैसे एक क्या है एक रसाइनिक परिवर्टन है पहचानने का जो तरीका है मैंने आपको कई बरोताया है कि भावतिक प्रिवर्टन जो होता है उसे reverse में यानि पीछे की अवस्था में लाया जा सकता है लेकिन रासायนिक प्रिवर्टन में ऐसा नहीं होता है एक पर प्रिवर्टन हो गया तो वो दुबारा पीछे नहीं आ सकता एक बच्चे का विकास अगर हो गया तो दोबारा बच्चा छोटा नहीं हो सकता है तो बच्चे का विकास देखा जाए तो ये क्या है एक रासाइनिक प्रिवर्तन होता है दूद का दही बनना तो ये क्या है लेक्टो वेसलेस जुआणों होते हैं जिसमें क्या होता है, अमल होता है, एक रासाइनिक परिवर्तन है, दूद से दही जम गया तो पूरा वो दूद नहीं बन सकता है, ठीक है, मोम का पिगलना, मोम का पिगलना देखिए भावतिक परिवर्तन है, कैसे, मोम जब पिगलता है, तो वो द्रव अवस्था में होता है और सूख जाता है तो पुना ठोसा वस्था यानि मों में बदल जाता है तो पीछे के वस्था बे लाया जा सकता है तो यह बहुती कवस्था हो गई लकड़ी का जलना तो जलना यानि दहन जो है वो एक रसाइनिक परिवर्तन है रसाइनिक प्रिया जिसमें आक्सिजन किवसकता होती है तो लकडी का जलना जो है एक रसाइनिक प्रिवर्दन है ठीक है तो समझ गए आप लकडी एक बार जल गया तो दुबाना लकडी तो नहीं बन सकता नहीं प्राप्त कर सकते हैं उम्मिद करता हूँ यह आपको समझ में आ गया होगा इसके बाद प्रसंट करमांग तीसरा देखिए तत्व और योगिक में हमें दो अंतर बताना है तो देखिए यहां पर तत्व पदार्त है जिसे दो या दो से अदिक बिफिन पदार्तों में जल को अगर हम तोड़ना चाहें तो रसाइनी के बिदीसा मालग कर सकते हैं ठीक है हाट वजन और अक्सीजन को लेकिन तत्व ऐसा नहीं होता दूसरा अंतर लिखना है तत्व एक ही परकार के परमारों से बना होता है जोगिक में विविन परकार के परमारों होते हैं क्यों होते हैं क्योंकि इसमें ये दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलके बड़ा इसके बाद देखिए प्रसंद करमांग चार क्या है मिस्रण के किनी दो गुणों को हमें लिखना है तो बड़ा ही सिंपल सा सवाल है मिस्रण के गुण देखिए पहला गुण क्या है और इसी त के बनने में प्राय उर्जा का न तो उठ सर्जन होता है ठीक है ना उर्जा निकलती है और नहीं आवसोसरण होता है इसके बाद देखिए प्रसंट करमांग चीनी विले है ठीक है और ये जल क्या है ये विलायक है तो विलायक किसको घुला लेता है तो चीनी को घुला लेता है ठीक है और ये पूरा हो गया विलियन चीनी हो गया विले पानी हो गया विलायक विले को घुलाने वाला और ये पूरा पदार्थ कहलाता है विलियन ठीक है तो हमें विले और विलाइक में अंतर बताना है तो इस तरीके से आपको लिखना है विले और विलाइक में अंतर जो पदार्थ में खुलकर विलियन बनता है पूरा विलियन का निर्मार होता है जो पदार्थ जो खुलने वाला वो विले कालाते से चीनी हो गया जबकि विलाइक में किसी पदार्थ को खुलाया जाता है जो विले को खुला लेता है तो उस द्रव का विलाइक कहा जाता है इसके बाद प्रसंद करमांग 6 देखिए क्या है आप कैसे समझते हैं कि आकसीजन एक तत्व है ठीक है यानि पदार्थ का एक सुदतम रूफ है औकसीजन ये परमारित करना है तत्व का औकसीजन एक तत्व है तो ये परमारित आपको लिखना है दूसरा जब सुद औक्रिया सुद हाइडरोजन के साथ कराई जाती है तो उस जल बनता है अगर ये दोनों सुद्ध नहीं होते तो जल करने नहींばいन नहीं होते है तत्यसीे ये परमारित होता है की उकसीजन सुद्ध है ठीक है जल बनता है तो इन्हीं कारणों से Sven draußen करिमानक साथ किन्ही चार उप्योगी मिसर्णों का उले करें ऐसे मिस्रणों का नाम बताना है चार जो उपयोगी हो, यूजफूल हो तो आपको ऐसे अंसर करना है उपयोग में आने वाले चार मिस्रण पहला है दूद, ठीक है? दूद क्या है? मिस्रण है किसका मिसरण है जल का वसा का प्रोटीन का आदी का यह मिसरण है पहला हो गया दूद हो गया जो काफी उपी होगी है और दूसरा हो गया इंक यानि स्याही तो यह जल तथा एक से अधिक रंगों का मिसरण है तीसरा है मिर्द जल सॉफ्ट ड्रिंग जो होता है वो भी क्या है? मिजरण है सोडा वाडर आदिस में पदार्थ मिले होते है और इसी तरीके से देखिए अगला प्रसन देखिए आठवा क्या है? जलिये विलियन और आ जलिये विलियन से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ बे देखिए नाम से ही अस्वष्ट है जो विलियन बनता है उस विलियन का नाम का लाता है जलिये विलियन जैसे देखिए नमक आमूनियम तो नमक में जब हम पानी डालते हैं तो क्या हो गया? नमक और पानी के एक विलियन तयार हो जाता है यह जलिये विलियन का लाता है और इसके बाद आज लिये विलियन कुछ ऐसे भी पदारत हैं जो जल के अतरिक्त अन्य द्रोओं में खुलकर विलियन बनाते हैं जिसमें जल नहीं होता ऐसे द्रोओं में जो एलकोहल है ये जल के बदले हो गया इस्टिटोन है कार्वन टेट्राकोलराइट है कार्वन डाई सलफाइड मुख्याव याव ये सारी क्या है जो ऐसे विलियन बनते हैं तो वो कहलाता है आज जलिए ये दोनों समझ में आगए आपको इसके बाद देखिए प्रस्ट करमांग नाओ वास्तुविक विलियन की नहीं दो विसेस्ताओं का हमें उल्लेख करना है तो ये रहा आपको ऐसे करना है वास्तुविक विलियन की निमलिखित विसेस्ताओं है यानि वास्तुविक विलियन की दो निमलिखित विसेस्ताओं है पहला है यह संगठन क्या होता है समांग होता है यानि जो पदार्थ इसमें मिले होते हैं वो आपस में नहीं दिखाई पड़ जैसे में कि पानी में अगर हम चीनी डाल दे तो चीनी गड़ दिखाई नहीं पड़ते हैं वो समांगी विलियन हो जाता है इस तरीके के विलियन बास्तुविक विलियन घालाते हैं दूसरा यह च्छना पत्र से आर पार जा सकता है चीनी पानी में अगर चीनी डाल दें तो चाने वी तो चीनी नहीं उसमें से निकल सकता है ठीक है इसी तरीके से देखिए सारे गुण है इसके बाद देखिए 10 नमबर प्रस्ट क्या है अस संतिप्त विलियन किसी निश्ची ताप पर बना वह विलियन जिसमें विले की ओर से अधिक मात्रा अधिक मात्रा उस ताप पर खुलाई जा सके असंतिप्त विलियन कहा जाता है देखिए यहां पर उधारन दिया गया है उस ताप पर और अधिक चीनी घुलाई जा सकती है तो इस तरीके से वो विलियन कहलाता है आसंतिप्ति विलियन 11 नमबर पर आसंतिप्ति विलियन और संतिप्ति विलियन में क्या अंतर है असफ़ष्ट करें तो यहां भी देखिए आ संतिप्त विलियन किसी निश्ची तापर बना वा विलियन जिसमें विले की और अधिक मातरा खुला जा सकती है और संतिप्त विलियन के सी निश्चीत तापर बना वा विलियन जिसमें विले की मातरा उस विलियन को संतिप्त करने के लिए आवस्यक विले की मातरा से अधिक खुली हो आती संतित विलियन कहा जाता है विलायक में विले की मात्रा जादा है एक निश्चित ताप पर तेरा नमबर प्रसंद देखिए क्या है किसी पदार्थ की विलेता की परिभासा लिखे विलेता पर ताप और दाब टेम्प्रेचर और प्रेसर क्या परभाव बढ़ता है सबसे पहले विलियता की परिभासा एक निश्चित ताप पर और दाप पर 100 ग्राम विलाएक में किसी विले की खुलानी वाली अधिकतम मातरा जो विलियन को संतिप्त कर दे उस ताप और दाप पर उस विले की उस विलाइक में विलेयता कहलाती है ताप और दाप निशित होना चाहिए और निशित ताप पर कोई विले पदार्थों जब गुला लेता है तो वो उसकी क्या कहलाती है विलेता कहलाती है तो ताप और दाप का क्या परभाव पढ़ता है देखिए दाप का परभाव किसी द्रव में ठोस पदार्थों के विलेता उसके दाप के परभाव बहुत ही कम परभाव पढ़ता है ठीक है और किन्तु द्रव में किसी गैस की विलेता ताप रधी परवाव पलता है अब इसके बाद ताप का परवाव देखिए ताप बढ़ाने से विलेता बढ़ती है ताप बढ़ने से किसी विलायक में ठोस पदावती की विलेता बढ़ती है जैसे मैं कि चीनी और पानी अगर हम डाल दे तो खुल जाएगा अगर हम उसको गरम करें तो जादा मातरा में उसमें चीनी खुल सकता है ठीक है यही बात है इसके बाद देखिए 14 नमबर क्या प्रसन है दो अलग अलग प्रकनलियू में एक में नमक का जल असंतिप्त विलियन और दूसरे में संतिप्त विलियन रखा जाए तो कैसे आप पहचान करेंगे वो बदाना है तो संतिप्त और असंतिम्त की पहचान काफी आसान है देखिए तो इसमें और अधिक नमक घुल जाता है तो यह क्या है आसंतिप्त है ठीक है और इसमें नमक और अधिक नहीं घुल बाता थी पहले से क्या है संतिप्त है समझ में आगए आपको इसके बाद देखिए 15 कोलाइडी विलियन क्या है तो हमें इस तरीके से लिखना है विलियन की ऐसी अवस्था जिसमें विले के कणों का कार वास्था विलियन और निलंबन के क्या होता है मद्ध में होता है यानि उनके मद्ध बराबर होता है वास्था विलियन के कण हमें दिखाई नहीं पढ़ते हैं नंगी आखों से वास्था विलियन कण काफी चोटे होते हैं दिखाई नहीं पड़ते हैं यहां पे है और यह क्या हो गया कोलाइड और यहां पे निलमन इनके दोनों मध्यMay Mark अ क्कॉन इनके दोनों के बीच है कोलाइड को ज़िए dosie जाए ही रखते तूट पेश्ट यह सवाग सारा क्या है यह को लाइट का उधारन है तो आपको यह परिभासा और इसका उधारन आपको लिखना है इसके बाद 16 नमबर प्रसंद देखिए निमली खित में परते का एक उधारन देना है ठीक है तो देखिए पाइस जेल एरोसा और जाग तो यहां पर देखिए पाइस का उधारन क्या है दूद तो यह सारे है बाल क्रीम और जेल का उधारन देखिए क्या है मक्कन पनीर एरोसाल का उधारन धुवा बादल कुवासा और यह क्या है यह ठोस गैस का यह कोलाइड है